हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक सच्ची घटना बताने जा रहा हूँ जहाँ पर एक छोटे भाई ने बड़े भाई का गला घोंट कर उसको मार डाला है। जी हाँ, और ये घटना है छत्तीसगढ़ के गौधरा ज़िले के। जी हाँ, दो भाई रहते थे और बड़े का नाम था राम और छोटे का नाम था प्रकाश। तो आ, हुआ क्या कि आ, वो लोग उनकी माँ ही नहीं थी, दोनों लोग रहते थे अच्छे सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन हुआ क्या कि अब जैसी बड़े भाई राम की शादी हो गई तो शादी होने के के बाद क्या हुआ कि खुशी का माहौल था घर में, सब कुछ ठीक था, सब कुछ अच्छा चल रहा था। लेकिन क्या हुआ, जैसे उनकी भाभी आई तो उनकी जो भाभी थी वो छोटे देवर पर डोरे डालना शुरू कर दी। जी हाँ, और तो उस जो छोटा भाई था वो तो काफ़ी इग्नोर किया का, काफ़ी दिनों तक। बाद में आखिर छोटा है तो उससे भी नहीं रहा गया, जैसे मैं मैं तैसे वो भी भाभी के चंगुल में फंस गया। और हुआ क्या कि दोनों के अवैध संबंध के बारे में मतलब चलने लगा और दोनों के आपसे अवैध संबंध के बारे में कुछ गाँव वालों को पता चल गया। तो गाँव वालों ने उसके बड़े भाई राम से बताया कि जो ये प्रकाश है तो तुम्हारी वाइफ के साथ ऐसा ऐसा करता है, तो इसको आप समझो। तो बड़े भाई ने कहा राम ने कि नहीं, ऐसा कभी नहीं नहीं हो सकता, तुम सब झूठ बोल रहे हो। तो गाँव वालों ने कहा कि आप नोटिस करना, देखना, हम कोई झूठ नहीं बोल रहे, क्या सच्चाई है, कभी आप थोड़ा डाउट को लेकर निश्चिंत रहना। मतलब निश्चिंत कैसे कि शक करके ये मतलब उन पर नज़र बनाए बनाए रखना। बोला ठीक है, मैं देखता हूँ। तो एक दो दिन तीन दिन उस अपने छोटे भाई की हरकतों को और अपनी पत्नी को देखा, आ, मतलब कि क्या कैसा। बाद में पाँचवें दिन उनको शक हो गया उसके भाई को, और छठवें दिन पूरा उन्होंने उनके साथ में आ, मतलब छोटे भाई को और अपनी पत्नी को साथ में देख लिया आपत्तिजनक हालत में। तो हुआ क्या कि जब ये सब हो गया तो उन दोनों के बीच में खूब विवाद हुआ, झगड़ा हुआ कि तुमने ऐसा किया, ये सब न, नहीं करना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या कि छोटा भाई ने प्रकाश ने बोला कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, अब ऐसा नहीं होगा, जो हो गया सो हो गया, और मैं कभी नहीं ऐसे ज़िंदगी में नहीं करूँगा, तो आप मतलब निश्चिंत रहिए। बोला ठीक है। उसने भी बड़ा भाई समझ के कि चलो छोटा भाई माफ़ कर देते, गलती हो जाती है, मैं समझ सकता हूँ, ठीक है। उसने अपनी वाइफ को भी भी मारा, समझाया कि सब गलत है, ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है, वो मेरा छोटा भाई है, क्यों ये सब ये सब नहीं गलत है, नहीं करना चाहिए, क्यों करा। उससे उसने उसने भी माफ़ी मांगा कि आप निश्चिंत रहिए, अब ऐसा कभी गलती नहीं होगा। लेकिन हुआ क्या कि एक दिन उसका बड़ा भाई जो राम था तो वो काम करके घर से आया बाहर, घर से मतलब बाहर से घर आया काम करते हुए।
तो वो थका हुआ था तो छोटा भाई जो प्रकाश था तो बोला, भैया आप थक गए होंगे, मैं आपकी मालिश कर देता हूँ। तो उसने क्या किया कि उसका जो भाई था, बड़ा भाई राम, वो लेट गया चारपाई में। अब चारपाई में लेटने के बाद क्या हुआ कि उसने तेल जैसी प्रकाश ने तेल की मालिश से मालिश करते करते गले तक आया। और गले तक आने के बाद में क्या किया कि उसने अपने बड़े भाई का ज़ोर से गला दबा लिया। गला दबाने के बाद वो वो छटपटाता रहा कि कि, कि ये ये क्या हो रहा है उसका बड़ा भाई। लेकिन प्रकाश ने छोड़ा नहीं और तब तक नहीं छोड़ा जब तक उसके दम नहीं निकल गए। अब बेचारा फड़फड़ाता वो मर गया, ठीक है। अब उसकी अंतिम संस्कार के लिए वो लाश को दफनाने के लिए या जलाने के लिए क्रिया अंतिम संस्कार करने के लिए लेकर जा रहा था। बाद में क्या हुआ कि गाँव वालों ने देखा कि ये क्या हुआ तो उससे उसके भाई ने बोला कि ये जो भैया थे दारू पी लिए थे, मालूम नहीं किस प्रकार का साइड इफ़ेक्ट हुआ है, इनकी मौत हो गई है। तो आप एक काम कीजिए कि मेरा साथ दीजिए अंतिम संस्कार में। तो गाँव वालों ने बोला कि नहीं, पहले पुलिस आएगी पोस्टमार्टम होगा, उसके बाद होगा। तो जैसे ही गाँव वालों ने पुलिस वाले को फ़ोन लगाया पुलिस वालों को फ़ोन लगाते ही वो क्या किया, एकदम से भाग गया। जब भाग गया तो उस लोगों ने देखा कि ज़रूरी इसी ने मारा है। बाद में पुलिस आई, वो उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। बाद में पता चला कि ये सब आ, मतलब भाई को मार डाला। बाद में पुलिस ने उस उसको पकड़ा तो बोला कि मेरा और मेरी भाभी का अवैध अवैध संबंध था, भैया जान गए थे और हम लोग नहीं मिल पा रहे थे, इसी इसी वजह से हुआ। तो फिर महिला पुलिस आई और उस औरत को बहुत मारा और उसको मारने के बाद उसको जेल में ले गई और उसके भाई को भी जेल में में बंद कर दिया। अभी कार्रवाई चल रही है, पुलिस ने बोला है कि ज़्यादा से ज़्यादा कठोर से कठोर सजा सज़ा इनको मिलेगी जिससे समाज में कभी कोई गंदगी ना फैले। तो इस स्टोरी को यहीं पर विराम देते हैं और जो भी मुझसे गलती हो उसके लिए क्षमा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।